हेलो एवरीवन, आज से हम इंग्लिश के न्यू सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिससे हम स्टार्ट करेंगे फर्स्ट इडियम एंड फ्रेजेस से। ये लेक्चर वन होगा। जो फर्स्ट फ्रेजेस है क्या है, ऑल आइज़, जिसका मीनिंग हो जाएगी वॉचिंग ईगरली, मतलब आप क्या करते हैं, उत्सुकता से किसी की तरफ देखते हैं। ऑल आइज़ मतलब आप क्या होता है, सभी तरीके से आप क्या करते हैं, वेट करते हैं कुछ चीज़ों को बहुत ही ज़्यादा ईगरली, वे वॉचिंग ईगरली, तो इसकी मीनिंग हो जाएगी all eyes watching eagerly. And second आपका है in view, in weal and woe, मतलब इसकी मीनिंग वील मीन्स होता है वेल्थ एंड वो मीन्स होता है आपका दुख, ठीक है। इसकी मीनिंग हो जाएगी इन प्रॉस्पेरिटी एंड एडवर्सिटी, मतलब प्रॉस्पेरिटी मीन्स जब आपके पास समृद्धि होगी या खुशहाली होगी, और एडवर्सिटी मीन्स जब आप अपोजिट परिस्थितियों में होंगे, तो समृद्धि और विपरीत स्थिति विपत्ति में दोनों आपके साथ कोई भी हो, तो आप वहाँ पे कौन सा इडियम एंड फ्रेजेस यूज़ करेंगे, इन व्हील एंड वो, ठीक है। एंड अगेन आगे है थर्ड वाला अ ग्रीन हॉर्न। देखिए ग्रीन हॉर्न तो होता नहीं है ना, तो ग्रीन हॉर्न नहीं होता, ग्रीन होता है, तो जो ग्रीन होगा मतलब अभी क्या होगा, वो अनराइप होगा, मीन्स पका नहीं होगा। तो इसकी मीनिंग क्या हो जाएगी, इनएक्सपीरियंस पर्सन, मतलब जिसके पास क्या हो, अभी अनुभव नहीं हो, तो अनुभवहीन व्यक्ति, ठीक है। फोर्थ है बैग एंड बैगेज, मतलब बैग एंड बैगेज क्या होता है कि आप अपने सभी चीज़ों के साथ, ठीक है, with all of one's passions, मतलब आप अपनी सारी संपत्ति के साथ, जैसे कुछ लोग बोलते हैं नहीं मैं जा रहा हूँ, तो बोलते हैं बोरिया बिस्तर के साथ जा रहे हो, तो आप वहाँ पे क्या यूज़ करोगे, बैग एंड बैगस, विथ नहीं लगाओगे, ठीक है। चलिए फाइव है इन कोल्ड ब्लडेड। देखिए दो ब्लड होता है, कोल्ड होता है, वार्म होता है, तो कोल्ड क्या होता है, आप बहुत ही ज़्यादा शांत रहते हो, तो कोल्ड ब्लडेड का क्या हो जाएगा, जानबूझ कर, मतलब जब आप शांत हो, नहीं लड़ाई करना चाहते जानबूझ कर, तो आप क्या करते हो, वहाँ पे कौन सा फ्रेजेस यूज़ करोगे, इन कोल्ड कोल्ड ब्लड, ठीक है, कोल्ड ब्लड। हाँ, सिक्स है a skeleton in the cupboard. जो कबर्ड स्केलेटन है वो कहाँ पे है, कबर्ड है। देखिए निगेटिव सेंस आ रहा है ना, तो इसकी मीनिंग क्या हो जाएगी, an embarrassing fact to be kept secret, मतलब कुछ ऐसा जो सीक्रेट रखना चाहते हो, गुप्त रखने जैसा कोई तथ्य, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या यूज़ करोगे, a skeleton in the cupboard, ठीक है। सेवन्थ क्या है, फ्लाई इनटू अ पैशन, कहाँ पे, अपने पैशन के साथ उड़ना, ठीक है। To be, to become angry angry suddenly, मतलब अचानक से क्या हो जाना, क्रोधित हो जाना। जब क्या करते हो आप, अचानक से उड़ने जैसा फीलिंग आती है तो क्या होता है, अचानक से क्या हो जाना, क्रोधित हो जाना, ठीक है। एट्थ क्या है, break the ice. Break the ice मतलब पत्थर जो आइस है उसको तोड़ना, ठीक है। एग्जैक्ट इसकी मीनिंग नहीं है, लेकिन आप ऐसे याद कर सकते हो, ठीक है। Make people meeting first time time feel feel more comfortable, मतलब आप जब लोगों के साथ पहली बार मिलते हो तो अचानक से बात करना स्टार्ट नहीं कर देते ना, असहज महसूस करते हो ना, तो वहाँ पे आप क्या यूज करोगे, ब्रेक the ice, मतलब अपनी चुप्पी को क्या करो, ब्रेक करो, ठीक है। नाइन्थ वाला क्या है, थॉट वेरी हार्ड, ठीक है। थॉट वेरी हार्ड का क्या हो जाएगा, रैक्ड हिज ब्रेन, मतलब बहुत ही जोर देना, बहुत ही ज़्यादा सोचना, ठीक है। इलेवेंथ वाला हो जाएगा टू स्मेल अ रैट, मतलब रैट की तरह स्मेल करना। तो इसके मीनिंग आप क्या निकालेंगे, to have reason to suspect, मतलब संदेह करना कि यहाँ पे क्या स्मेल क्या आ रहा है, तो आप जहाँ पे भी संदेह करने का आए सेंस, तो आप वहाँ पे कौन सा इडियम फ्रेजेस यूज़ करेंगे, टू स्मेल आ रहा है, ठीक है।
इलेवेंथ वाला है रीच्ड फीवर पिच, तो इसकी मीनिंग क्या हो जाएगी, to get so strong that one can not control them, मतलब अत्यधिक उत्तेजना मीन्स आप एगरली ज़्यादा आप तो आप ज़्यादा कभी उत्सुक हो जाते हो तो उसके लिए कि आप ज़्यादा चीज़ों को अपने से कुछ चीज़ें होती है सीक्रेट होती है उसे बताने के लिए कुछ ज़्यादा ही एक्साइटेड होते हो तो वहाँ पे क्या करोगे, रीच फीवर पिच, ये वाले इडियम फ्रेजेस यूज़ करोगे, ठीक है। ट्वेल्व है fair and sequence, fair and sequence का हॉनेस्टी हो जाएगा, ईमानदारी से, ईमानदारी के लिए कहीं भी इडियम फ्रेजेस होगा तो fair and sequence C square हो जाएगा। एंड थर्टीन है cut off poor figure, poor figure मतलब जैसे कोई भी टीचर आपने असाइनमेंट दिया तो आपने क्या किया, पुअर फिगर मतलब उसका जो फिगर है आपने उसको गलत बनाया या ख़राब बनाया तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, to put a bad impression मतलब बुरा प्रभाव डालना, ठीक है, ऐसा मीनिंग आ जाएगी। एंड आपका लास्ट है फोर्टीन बियर the palm, इसकी मीनिंग हो जाएगी टू बी अ विनर मतलब एक विजेता के रूप में, ठीक है। ये आज के कुछ ईडियम एंड फ्रेजेस थे। चलिए नेक्स्ट क्लास में आगे की ईडियम फ्रेजेस डिस्कस करेंगे। आपको वीडियो कैसे लगी है शेयर कीजिए एंड कमेंट करके बताइए। Thank you so much. जय हिंद।